Uh, very very good morning class, this is Juhi Mishra from Unacademy और Foundation बैच। आज के यूट्यूब सेशन में आपका फिर से दोबारा से स्वागत है। हमने morphology की सीरीज़ स्टार्ट की है Foundation बैचेस के लिए और, uh, we had discussed a topic root yesterday, तो इसकी पहले वाली रिकॉर्डेड सेशन देख लीजिएगा रूट के बारे में। आज हम लोग stem से स्टार्ट करेंगे। कल मैंने आपको अच्छी तरीके से ब्रीफ किया था कि morphology का क्या मतलब होता है, एनाटॉमी का क्या मतलब होता है, प्लांट के मॉर्फोलॉजिकल पार्ट्स में कौन-कौन से पार्ट आएंगे और क्या है जो हम इसमें कंसीडर करेंगे। सो, ध्यान रखना है आपको और आज का कंटेंट जो है वो स्टार्ट करना है, ठीक है। तो morphology का ये दूसरा टॉपिक है the stem. Stem जो है, कल मैंने आपसे बोला था कि जो सीड जर्मिनेट करती है, जो उसका दो पार्ट निकलता है, एक ज़मीन के नीचे जाता है रेडिकल जिससे रूट बनता है, और एक ज़मीन के ऊपर जाता है जिसको प्लिम्यूल बोलते हैं, और ये शूट बनाता है। प्लिम्यूल ही फ्यूचर शूट है, यानी stem प्लिम्यूल से डेवलप करेगा, लीफ प्लिम्यूल का डेवलपमेंट है। तो एरियल पार्ट जितना भी हिस्सा प्लांट का एबव the ground है वो प्लिम्यूल से बनता है। तो stem जो है, देखो ये पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक structure होता है, क्योंकि लाइट के प्रेजेंस में लाइट की तरफ ग्रो करता है stem. Stem का देखो मेन काम क्या होता है कि एक प्लेटफॉर्म देता है ब्रांचेस को, फ्रूट्स को, फ्लावर को, लीव्स को, ताकि वो सब कुछ उस पर ग्रो करें और अपने जो स्पेसिफिक functions हैं वो परफॉर्म करें और प्लांट की लाइफ साइकिल आगे बढ़ाएं। तो stem के लिए बात समझिएगा, stem ascending part of the axis है। असेंडिंग का मतलब ही होता है यानी नीचे से ऊपर की तरफ, और डिसेंडिंग मतलब नीचे, ऊपर से नीचे। तो असेंडिंग मतलब नीचे से ऊपर की तरफ एक पार्ट निकली है, इस तरीके से एक परपेंडिकुलर structure होता है, इसलिए एक्सिस एक टर्म देते हैं। एक प्लेटफॉर्म होता है जहां से ब्रांचेस, लीव्स, फ्लावर, फ्रूट सब कुछ निकल के आएगा। ये <clears throat> जर्मिनेटिंग सीड के एम्ब्रियो के प्लिम्यूल पार्ट से निकलता है। प्लिम्यूल लाइट की तरफ है, इसीलिए पॉजिटिव फोटोट्रॉपिक, और ग्रेविटी के अगेंस्ट है तो नेगेटिवली जियोट्रॉपिक होता है। किसी भी stem की एक स्पेशल पहचान होती है, एक उसके स्पेशल फीचर होती है कि जहां से उसमें लीफ निकलती है उस पॉइंट को नोड कहा जाता है।
और दो नोड के बीच में, जैसे ये नोड वन है, ये नोड टू है, तो in between the two node inter node present होता है। तो लीफ, अ, के पॉइंट यानी नोड वाले पॉइंट से दो नोड के बीच में जो पॉइंट है, तो नोड इंटर नोड, ये एक स्पेसिफिक कैरेक्टर होता है कि stem इसीलिए रूट से अलग है, लीफ से अलग है, बाकी सबसे अलग है, इसमें नोड और इंटर नोड्स मिलेंगे। ये भी ध्यान रखना है कि stem का जब जो पॉइंट है जहाँ से लीफ निकल रहा है, डिफाइन करें node, in between the two node, दो के बीच में इंटर नोड है। Stem पे और क्या-क्या देखने को मिलेगा, इसमें आपको बड्स मिलेंगे, कली बोलते हैं, आगे चल के फ्लावर बनेगी। बड अगर इस तरीके से निकली है तो इसको टर्मिनल बड बोलते हैं या एपिकल बड बोलते हैं, यानी सिरे पर निकली हुई है stem के। लेकिन अगर इस तरीके से किनारे पर निकली हुई है तो उसको एक्सिलरी बड बोलते हैं, टर्मिनली, टर्मिनली या एक्सिलरी, ठीक है। तो टर्मिनल एपेक्स पर होगा, एक्साइल एंगल पर साइड में होगा। और stem अगर ग्रीन है, बहुत सारे हर्बेशियस प्लांट्स होते हैं जिसमें stem ग्रीन होती है, ब्रिंजल है, टमाटो है, इन केस में क्लोरोफिल होता है stem में, वो भी फोटोसिंथेसिस करती है। लेकिन बाद में ये जब मैच्योर होती है stem तो वुडी हो जाती है, डार्क ब्राउन ब्लैक कलर ले लेती है और फिर वो फोटोसिंथेसिस नहीं करती, उसमें क्लोरोफिल ख़त्म हो जाता है। तो ये याद रखिएगा, herbaceous stem, young stem green होती है, सॉफ्ट होती है और फोटोसिंथेसिस भी कर सकती है कुछ हद तक। बाद में मैच्योर होने के बाद उसका कलर बदलेगा, टेक्सचर बदलेगा, प्रॉपर्टी बदलेगी, उसमें हार्डनेस आएगी और उसमें सेकेंडरी ग्रोथ आपको दिखाई देगी और वो stem डार्क ब्राउन सिर्फ सपोर्ट करेगा, कंडक्शन करेगा, लेकिन फोटोसिंथेसिस नहीं करेगा। अब stem का नॉर्मल फंक्शन क्या होता है, जो इसका मेन फंक्शन है, नॉर्मल फंक्शन, इसका मतलब है कि वो ब्रांचेस को स्प्रेड आउट करेगा, लीव्स को, फ्रूट्स को, फ्लावर्स को जगह देगा, मिनरल्स को, वाटर को कंडक्ट करेगा, अगर ग्रीन है तो फोटोसिंथेसिस भी करेगा, और फोटोसिंथेसिस का जो प्रोडक्ट है, जो ग्लूकोज बना है, जो स्टार्च बना है, उसको फोटोसिंथेट्स कहते हैं, उनको भी कंडक्ट करेगा। Stem स्टोरेज की तरह भी काम करते हैं, खाने को स्टोर करना, मैकेनिकल सपोर्ट देना, प्रोटेक्शन देना और वेजिटेटिव प्रोपोगेशन भी कराना। जैसे रोज़ के प्लांट में आपको मालूम है कि कलम अगर आप काट के लगा दें तो पेड़ निकल आता है, हिबिस्कस में भी ऐसा होता है, देन, uh, मनी प्लांट में भी ऐसा होता है। तो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन अगर stem से हो रही है तो stem एक प्रोपाग्यूल की तरह भी बिहेव करता है, ठीक है। तो क्या क्या देखा आपने, पॉजिटिव फोटोट्रॉपिक, नेगेटिव जियोट्रॉपिक, प्लूम्यूल से बनेगा, नोड इंटर नोड प्रेजेंट होगा, कली निकलेगी तो एपिकल भी हो सकती है, एक्सिलरी भी हो सकती है। यंग stem ग्रीन होता है, सॉफ्ट होता है, मैच्योर होने के बाद वुडी और डार्क हो जाता है। मेन फंक्शन होता है ब्रांचेस को डेवलप करना, लीव्स, फ्रूट और फ्लावर को एरिया देना, कंडक्शन करना मिनरल्स का, वाटर का, फोटोसिंथेट्स का, और protection, storage, vegetative propagation, food conservation, ये सब कुछ stem का काम है। लेकिन अगर stem इन सबसे हट के कुछ और करने लगे, मतलब other than these normal function अगर कोई मॉडिफाइड फंक्शन करे तो फिर वो हेडिंग आपकी StemModification में आ जाएगी कि stem अगर मॉडिफाई हो जाए, अपने फंक्शन से हटके कोई और काम करने लगे तो उसको StemModification कहते हैं। एनसीईआरटी में पैराग्राफ करके दिया है और क्वेश्चंस भी इसी में से आते हैं एनसीईआरटी से। मैं लेकिन एक बार आपको ब्रॉडली बता दूं कि stem जब मॉडिफाई होती है अपने फंक्शन में तो उसको तीन लेवल पे डिस्कस करते हैं। StemModifications को हम तीन लेवल पे डिफ्रेंशिएट करेंगे। एक तो होता है अंडरग्राउंड StemModification, जिसमें stem पूरी तरीके से ज़मीन के अंदर रहेगा। एक सब एरियल होता है, न ज़मीन से पूरा ऊपर न ज़मीन से पूरा नीचे, पैरेलल टू ग्राउंड होता है क्रीपर की तरह। और एक जिसमें अच्छे से stem पूरी तरीके से ज़मीन के ऊपर एबव द ग्राउंड है, यानी कि aerial StemModification. Underground stem में आपको ट्यूबर के बारे में पढ़ना है जिसका एग्जाम्पल पटेटो है। आपको राइजोम के बारे में पढ़ना है जिसमें जिंजर और टर्मरिक आएगा। कॉर्म के बारे में पढ़ना है आपको एलोकेजिया, कोलोकेजिया। बल्ब के बारे में पढ़ना है यानी अनियन एंड गार्लिक। तो ये सारे एग्जाम्पल अदरक, हल्दी, आलू, ये सब के सब अंडरग्राउंड StemModifications में आते हैं। लेकिन कहते हैं ना सौ की सीधी एक बात कि stem है इसकी क्या पहचान है, देख के तो रूट की तरह लगता है, लेकिन पहचान सिर्फ इतनी है कि चाहे वो अंडरग्राउंड हो, एरियल हो या सब एरियल हो, अगर stem है तो उसमें नोड प्लस इंटर नोड ज़रूर होगा। ऐसा आलू में भी होता है, कहते हैं ना आलू यानी पोटैटो में जो आईज होती हैं जिसको अगर आप काट के ज़मीन में लगा दे तो नया पेड़ आ जाता है, वो आलू की, जिनको लोग आलू की आंखें कहते हैं, वो एक्सिलरी बड होता है उसका, जो एक वेजिटेटिव प्रोपग्यूल की तरह बिहेव करता है। ठीक है, सब एरियल मॉडिफिकेशंस में क्या-क्या पढ़ना है? अब सब एरियल मॉडिफिकेशन में भी आपको चार पढ़ने हैं। इसमें एक रनर आता है, ये ग्रासेस में आपको मिलेगा, सकर आता है आपको पुदीने में मिलेगा, मिंट में, जैस्मीन में, स्टोलोन मिलेगा आपको फ्रेजेरिया यानी कि, अ, स्ट्रॉबेरी में, और एक आता है इसमें ऑफसेट, ये हाइड्रोफाइट्स में ही होता है, इकोर्निया यानी जलकुंभी में। तो ये सब एरियल मॉडिफिकेशंस हैं। ऐसा stem जो पूरी तरीके से ना तो ज़मीन के नीचे होता है ना ऊपर होता है। और एक, एक स्पेशल प्रॉपर्टी कि जितने भी सब एरियल मॉडिफिकेशंस हैं वो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में हेल्प करते हैं।
इनका वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में बहुत रोल है, जबकि ट्यूबर खाने के लिए राइजोम, कॉर्म और बल्ब ये सब एडिबल्स होते हैं। इनका मेन टारगेट होता है, इनको खाया जाता है, इसमें फूड स्टोरेज होता है, तो ये फूड स्टोरेज से रिलेटेड है, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन यानी रिप्रोडक्शन से रिलेटेड है। अब बचा एरियल मॉडिफिकेशन। एरियल मॉडिफिकेशन में extra support, mechanical strength, transpiration की रेट को कम करना, रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस बढ़ाना, कुछ इस तरीके के मॉडिफाइड functions मिलेंगे आपको। एरियल में जैसे टेंड्रिल्स पढ़ना है, क्लाइंबर प्लांट्स में आपको मिलेगा, नूडल्स की तरह ऐसा होता है करली स्ट्रक्चर, मटर के पौधे में देख लो, ककर बीट्स में देख लो, तो मटर का तो लीफ का मॉडिफिकेशन है, क्योंकि टेंड्रिल लीफ मॉडिफिकेशन में भी आती है और स्टेम मॉडिफिकेशन में भी आती है। जो ककर बीट्स होते हैं ना, जो गोड फैमिलीज हैं, लौकी, पंपकिन, कद्दू, कोहड़ा, नेनुआ, इनमें जो भी टेंड्रिल होता है ककर बीट्स में, वो स्टेम का मॉडिफिकेशन होता है। लेकिन, अ, मटर में, पाइसम सटाइवम के प्लांट में लीफ का मॉडिफिकेशन होता है। टेंड्रिल का काम क्या होता है? सपोर्ट करना। प्लांट क्लाइंबर होता है, सॉफ्ट होता है, डेलिकेट होता है, तो आपको पता है कि टेंड्रिल किसी चीज़ को पकड़ के ऐसे कर्ल कर लेती है, फिर पेड़ उसके सहारे चढ़ जाता है, ठीक है। टेंड्रिल के अलावा कैक्टस में आपको वो स्पाइंस, तो स्पाइंस तो लीफ का मॉडिफिकेशन है कैक्टस में, लेकिन कैक्टस का जो ग्रीन पार्ट होता है उसको ना फिल्लोक्लेड कहते हैं। तो फिल्लोक्लेड जो होता है ये फोटोसिंथेटिक होता है, फोटोसिंथेटिक स्टेम। जैसे कैक्टस में, ये कैक्टस का जैसे आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं तो आपको मालूम है इस तरीके से ऐसे ग्रीन ग्रीन स्ट्रक्चर होता है, खूब सारे कांटे निकले होते हैं इसमें। तो जो ये कांटा या स्पाइन होता है, ये कांटा तो लीफ से बनता है, स्पाइन्स तो आपको लीफ से मिलेंगे, स्पाइन्स लीफ मॉडिफिकेशन। बट ये जो आपको दिख रहा है, ये जो फ्लैशी स्ट्रक्चर होता है, लेदरी स्ट्रक्चर होता है, वाटरी स्ट्रक्चर होता है, इसको ही फिल्लोक्लेड कहते हैं। फिल्लो मतलब ही होता है लीफ की तरह, और क्लेड शब्द जो होता है वो स्टेम के लिए आता है। तो फिल्लोक्लेड आपको अपुंशिया में मिलेगा। Opuntia is the botanical name of cactus. ये एक डाइकॉट में आता है, कैक्टसी फैमिली, ठीक है। तीसरा मॉडिफिकेशन एरियल स्टेम का क्लैडोड आपको मिलेगा।
शतावर एक प्लांट है, एक मेडिसिनल प्लांट है, बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है आजकल फर्टिलिटी ट्रीटमेंट्स में, met-, stamina booster, metabolism booster. तो क्लैडोड जो होता है ये भी stem मॉडिफिकेशन है। और, अ, समझ सकते हैं कि जैसे ये मेन प्लांट है अगर, तो ये इसका अगर नोड है तो नोड पे लीफ लाइक छोटे स्टेम्स डेवलप करते हैं। आपको देख के लगेगा लीफ है, लेकिन लीफ नहीं है, है stem, क्योंकि इसमें भी नोड इंटर नोड होता है इस तरीके से। ऐसे ही नीचे वाले नोड से और नोड बनाएँगे तो और बनाइएगा इसमें। तो ये जो आपको दिख रहा है स्ट्रक्चर, ये क्लैडोड्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, क्लैडोड्स को। Cladodes are the branch of limited growth, not leaf. ध्यान रखना ये लीफ नहीं है, ये ब्रांच ऑफ लिमिटेड ग्रोथ है, जो नॉर्मली ना ग्रीन कलर की होती है, क्योंकि इसमें क्लोरोफिल होता है। अब आपको पता ही है क्लोरोफिल का तो काम ही होता है खाना बनाने का, फोटोसिंथेसिस करने का। तो ये खाना बना के फोटोसिंथेसिस करेगा, ठीक है। और ये एग्जाम्पल आप डाल दीजिए एस्पेरेगस का, शतावर इसी को बोलते हैं। एंड एक और एग्जाम्पल है रस्कस। मैच द कॉलम वाले क्वेश्चन morphology में बहुत आते हैं, इसका ध्यान रखना है। क्लैडोड्स फिलोक्लेड हो गया, टेंड्रल्स हो गया, और भी मॉडिफिकेशंस हैं इसमें, तो ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। <clears throat> एक आप और याद कर लीजिएगा, जैसे, हम्म, ये ज़मीन कंद कॉर्म का हो गया, विल चेक ना, इसमें अगर दिया होगा तो ये बताऊँगी, नहीं तो एग्जाम में आता नहीं है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। हाँ, ये पीपल का पेड़ है, इसमें याद रखना, मतलब स्पाइन वाला मॉडिफिकेशन, एक ये देख लेना, ठीक है। और उसमें जिजाइफस प्लांट में, चलिए तो मॉडिफिकेशन से स्टार्ट करेंगे, यानी stem अपने नॉर्मल फंक्शन को छोड़ करके अगर कोई मॉडिफाइड फंक्शन करने लगे तो उसको stem का मॉडिफिकेशन बोलते हैं। Example should be learned only and only from NCERT, ठीक है। नाइन टेंथ Foundation कंटेंट आपको रिवीजन के पर्पस से तैयार करना है। अगर आप कोई भी कंपटीशन देंगे प्लस टू लेवल तक का, तो आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पर अपना कमांड इस्टेब्लिश करना ही करना है, ठीक है। तो डोंट थिंक कि ये कंटेंट बहुत ज़्यादा है या हाई है, क्योंकि इसी से आपका कहते हैं ना बेड़ा पार होगा। तो always prepare for the higher one, ठीक है। देखो लिखा है कि st-, stem हमेशा टिपिकल फंक्शंस ही नहीं करता, ये मॉडिफाई हो जाता है, functions बदल बदल के भी काम करता है, जैसे पोटैटो का स्टेम, जिंजर का स्टेम, टर्मरिक का स्टेम, ज़मीन कंद एक सब्जी है, इसको हिंदी में सूरन कहते हैं और अधिकतर ये दशहरे के आसपास ये सब्जी मिलती है। तो ज़मीन कंद जो है ये इसमें काफ़ी स्टार्च होता है। कोलोकेजिया, अरवी, ये जो मौसम चल रहा है ना मानसून बारिश वाला, कोलोकेजिया इसमें आपको मिलता है, यहाँ देख भी पाएंगे आप, पहचानते होंगे आप इसको। ऐसे ब्राउन कलर का होता है, फिर इसको बॉयल करके इसका छिलका हटाओ तो वाइट कलर का की सब्जी बहुत स्लिपरी होती है, हाथ से फिसल जाती है। तो कोलोकेजिया जो है काफ़ी न्यूट्रिशियस भी है, StemModification है। तो ये सब कुछ ना फूड स्टोर करते हैं, they are having a lot amount of alkaloid, lots of amount of है ना zingiberene in the ginger, starch in the potato, colocasia, ज़मीन कंद। ये देखो ऑर्गन ऑफ पेरिनेशन भी होते हैं। ऑर्गन ऑफ पेरिनेशन का मतलब होता है कि अगर अनफेवरेबल कंडीशन है इन्वायरमेंट में, सपोज पानी की कमी, फूड की कमी, ऑक्सीजन की कमी या पीएच डिस्टर्ब हो गया, तो ये लोग रिप्रोड्यूस नहीं करते और तब तक वेट करते हैं रिप्रोड्यूस करने के लिए जब तक कि फेवरेबल कंडीशन रिटर्न नहीं हो जाती। तो ऑर्गन ऑफ पेरिनेशन ऐसे स्ट्रक्चर को कहा जाता है जो अनफेवरेबल कंडीशंस में भी अपने आप को बचा के रखे और फेवरेबल कंडीशन आने के बाद नॉर्मल हो जाए, ठीक है। फिर टेंड्रल्स की बात करें, वही नूडल वाले स्ट्रक्चर की, ये एक्सिलरी बड से निकलता है। एक्सिलरी बड का मतलब होता है जो कली ऐसे किनारे पर निकलती है। ये स्लेंडर होता है, इस तरीके से स्पिरली कॉइल्ड होता है। प्लांट को क्लाइंब करने में जो भी ककर बीट्स हैं, गोड्स जो हैं, cucumber, pumpkin, watermelon, melon, grape vine, ये ग्रेप वाइन ककर बीट में नहीं आता, लेकिन ग्रेप वाइन जो होता है इसमें भी स्टेम टेंड्रल पाई जाती है। उसके बाद एक प्लांट है बोगेनविलिया, जिसको हिंदी में कहते हैं कागज का फूल। इसके फ्लावर में महक नहीं होती है और ये फ्लावर एक मतलब बोगेनविलिया एक जेरोफिटिक प्लांट है, कम पानी वाली जगह पे आराम से आपको मिलेगा। बहुत सारे इसमें कांटा होता है, इसके कांटे को थॉर्न कहते हैं। देखो थॉर्न और स्पाइन में अंतर होता है, थोड़ा सा इस बात को समझिएगा। जैसे सिट्रस है ना, सिट्रस यानी नींबू, बोगेनविलिया, इनमें ना थॉर्न पाया जाता है, not spine. What is the difference between thorn and spine? कि जो थॉर्न होता है ना उसमें ना वस्कुलर सप्लाई होती है। थॉर्न अधिकतर ग्रीन कलर का होता है, ठीक है, टच करने पर बहुत हार्ड होता है, वुडी भी होता है और वस्कुलर सप्लाई होती है, इसमें जाइलम फ्लोएम होता है। ये कांटे वाले पेड़ की क्या सिग्निफिकेंस होती है? आपको पता है कि जो ब्राउजिंग एनिमल्स होते हैं, ग्रेजर्स होते हैं, वो खा नहीं सकते इसको, यानी प्लांट का प्रोटेक्शन हो रहा है। साथ में पानी का ये लॉस भी कम कर देते हैं।
रेट ऑफ ट्रांसपीरेशन कांटे से बहुत कम होती है। और ये भी याद रखिएगा कि जो ओपुंशिया है यानी कैक्टस, इसमें जो कांटा होता है वो लीफ का मॉडिफिकेशन है, लेकिन जो इसमें आप फ्लैट स्ट्रक्चर देखते हैं वो ग्रीन वाला लेदरी स्ट्रक्चर जिसमें पानी भरा हुआ है वो इसका फिल्लोक्लेड होता है, ठीक है। और साथ में एक एग्जाम्पल और याद रखिएगा, यूफोर्बिया। यूफोर्बिया इज लाइक ओपुंशिया, इसमें भी कम पानी वाले एरिया में ग्रो करने की एडाप्टेशन होती है। यहाँ पर भी फिल्लोक्लेड आपको मिलेगा। इसमें क्लोरोफिल होता है, मतलब ऐसी स्टेम जो फोटोसिंथेसिस करती है, stem modified to perform photosynthesis. अब मैच द कॉलम के क्वेश्चंस आएंगे, मैच कराओ, फिल्लोक्लेड कहाँ पे, क्लैडोड कहाँ पे, टेंड्रिल्स कहाँ पे, थॉर्न कहाँ पे, इस तरीके से आपको बताना है। ट्यूबर कहाँ मिलेगा, बल्ब कहाँ मिलेगा, राइजोम्स कहाँ मिलेंगे। तो बी वाला ककरबीट्स के टेंड्रिल्स को दिखा रहा है, ए वाले ये जिंजर है, जिंजर का साइंटिफिक नेम होता है जिंजिबर, जिंजिबर ऑफिसिनेल। साइंटिफिक नेम्स आपको इलेवेंथ में अच्छे से तैयार करना पड़ेगा। ये कोलोकेजिया है, ये आलू है सोलेनम ट्यूबरोसम, पोटैटो, और ये नीचे आप स्पाइन देख रहे हैं, और ये जो आप देख रहे हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, ये ऑक्सैलिस का प्लांट है। और ऑक्सैलिस जो है इसमें स्टेम नोड से निकल रही है, रूट नोड से निकल रहे हैं सॉरी, और वेजिटेटिव प्रोपोगेशन करवाते हैं इसमें, ठीक है। इसके बाद अंडरग्राउंड स्टेम जो है, बल्ब, कॉर्म, उस केस के अलावा अगर आप ग्रास की बात करें, ग्रास में एक दूब ग्रास का कॉमन मतलब बॉटनिकल नेम याद रखना साइनोडॉन, जिसको दूब ग्रास कहते हैं, संस्कृत में दुर्वा कहते हैं। स्ट्रॉबेरी जो एक फॉल्स फ्रूट है, फ्रेजेरिया साइंटिफिक नेम होता है इसका, तो ये फ्रेजेरिया है, साइनोडॉन है। यहाँ पे क्या होता है कि मतलब ज़मीन से नीचे की तरफ जो ओल्डर पार्ट होते हैं ना वो मर जाते हैं, और उसके बाद वहाँ से मतलब जैसे अपने आप parallel to the ground new plant part develop करेगा, पुराना मरता जाएगा नया बनता जाएगा, पुराना मरता जाएगा नया बनता जाएगा। तो ये क्या हो रहा है, ये सब एरियल के बारे में आपको बता रहा है। मिंट यानी पुदीना, जैस्मीन, यहाँ पर क्या होता है कि पेड़ में जो नीचे की तरफ ब्रांच होती है वो सॉयल में चली जाती है, फिर सॉयल में चले जाने के बाद कट आउट हो जा, ये कट हो जाती है मेन प्लांट से, यहाँ से अपने आप नया रूट निकलेगा, कुछ समय के बाद ये नए प्लांट की तरह ग्रो कर जाएगी। तो इस तरीके से वेजिटेटिव प्रोपोगेशन हो रही है, ठीक है। उसके अलावा नोड और इंटरनोड प्रेजेंट है, जिससे पता चलता है कि वो stem का पार्ट है। साथ में ये याद रखिएगा, जो जलकुंभी होती है ना, जिसको वाटर हाइसिंथ बोलते हैं, कुछ इस तरीके से होती है देखने में, ऐसे फूली सी लीफ होती है, पर्पल कलर का इसका फ्लावर होता है, बहुत सुंदर होता है। थोड़ा सा भी अगर ये ग्रो करे जलकुंभी तो पूरे पानी में फैल जाता है। इसको स-, अगर आप पानी से उठाओ ना वाटर हाइसिंथ को, तो मैट की तरह पूरा का पूरा पानी जो होता है वो उठ जाता है, वो निकल आता है बाहर। तो ये इसीलिए होता है क्योंकि इसमें ऑफसेट प्रेजेंट होती है। तो जो रूट है वो बंडल्स में होगा, पत्तियाँ बंचेस में होंगी जिसको रोजेट कहते हैं। एक्वेटिक प्लांट जैसे पिस्टिया इकोर्निया, यहाँ पर भी सब एरियल stem का मॉडिफिकेशन होता है। लास्ट में दिया है बनाना, पाइनएप्पल और क्राइसेंथेमम। ये तीन ऐसे प्लांट हैं जिसमें जो लेटरल ब्रांच होती है, यानी जो साइड से जो ब्रांच निकलती है, ये आ, मतलब stem के नीचे से निकलती है, इवन अंडरग्राउंड जमीन के नीचे से निकलती है, और उसके बाद एक ऑब्लिक तरीके से यानी तिरछी तरीके से ग्रो करती है और उस पर नए नए लीव्स आते हैं। तो जो ये आप कैरेक्टर पढ़ रहे हैं बनाना में, पाइनएप्पल में, क्राइसेंथेमम में, तो ध्यान रखिएगा बनाना में भी राइजोम होता है। और बनाना एक मतलब ट्री नहीं है, बनाना जो है ये प्लांट में आता है, हर्बेशियस होता है बनाना, नॉन वुडी होता है बनाना, ठीक है। तो ये रहा मतलब stem का आपका पूरा टॉपिक हो गया। नॉर्मल functions रिकॉल करने हैं, stem का आपको कैरेक्टर रिकॉल करना है, नोड इंटर नोड के बारे में, modifications में से एग्जाम्पल अंडरग्राउंड का पोटैटो, जिंजर, टर्मरिक और जमीन कंद, कोलोकेजिया। टेंड्रिल्स में याद करना है तो cucurbits, cucumber, pumpkin, watermelon, grapevine. Thorn में याद करना है तो सिट्रस और बोगेनविलिया, ठीक है। फिल्लोक्लेड में याद करना है तो अपुंशिया और यूफोर्बिया। फिल्लोक्लेड का काम फोटोसिंथेसिस करने वाले stem को कहा जाता है। अंडरग्राउंड में ग्रासेस और स्ट्रॉबेरी जो रिप्रोडक्शन करते हैं, मिंट और जैस्मीन सब एरियल में आएँगे, ठीक है। पिस्टिया इकॉर्निया सब एरियल में आएगा। और हाइड्रोफाइट्स में याद रखिएगा जो पानी में पाए जाने वाले प्लांट हैं जिसमें StemModification है तो पिस्टिया इकॉर्निया, ठीक है ना। सो आज का जो सेशन है बस यहीं तक। कल यानी अगले टॉपिक में we will start with the leaf. Leaf में भी आपको structure बताना है, पूरा पूरा वेनेशन बताना है डिटेल में, कितने टाइप की होती है, फिलोटेक्सी किसको बोलते हैं, लीफ का मॉडिफिकेशन कितने टाइप का है, कौन-कौन से एग्जाम्पल हैं। We will discuss these topics in the next video. Till then stay tuned with me. Channel को सब्सक्राइब कर लें और, अ, Biology Foundation contents के लिए मेरे साथ बने रहें। Thank you.